नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 7 जनवरी 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, शुक्ल पक्ष की पांचवी तिथि है। आज का जो नक्षत्र है वह रेवती है, योग परिघ है। दिन का जो करण है वह वणी है और जो रात का करण है वो विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह आठ बजकर तीस मिनट से लेकर नौ बजकर इक्यावन मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर ग्यारह बजकर बारह मिनट से लेकर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर चार बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ युति योग करने जा रहा है, रवि और शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार मंगल के साथ दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ गपशप वगैरह हो सकती है, लेकिन आपके जो घर के लोग खास करके महिला वर्ग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार आपके मित्र परिवारों में जो महिला वर्ग है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। खुद पर संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छे विचार आपके मन में आ सकते हैं जो कि भविष्य में जाके काफ़ी अच्छे फायदेमंद साबित हो सकते हैं। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड आपको कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है, लेकिन ट्रैवलिंग की वजह से कुछ अच्छे विचार या फिर कुछ नए इंट्यूशंस आपको आ सकते हैं, कुछ नए आइडियाज़ आपको आ सकते हैं जो कि आपके कार्य क्षेत्र के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के आपके सप्तम भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंग, मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है या फिर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन आपके आनंद के लिए ही वो होगा। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है और अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में काफ़ी अच्छी केमिस्ट्री देखी जाएगी। लेकिन खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। पिछले करीबन एक आध महीने से आपके सेहत के बारे में थोड़े प्रॉब्लम आ रहे हैं। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग हैं वो भी आपके साथ नॉर्मल नहीं बिहेव कर रहे हैं, तो वो थोड़ा जो वो थोड़ी सी बात है वो आज के दिन खटास आपको देखी जाएगी, लेकिन उससे आपके पूरे दिन पर किसी प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएंगे। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। सबसे पहली महत्वपूर्ण बात, सेहत के ऊपर ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आप सेहत के बारे में किसी व्याधि से पीड़ित है तो उसके संदर्भ में प्रॉब्लम, कॉम्प्लिकेशन या फिर उसके जो लक्षण हैं वो आज के दिन आपको दिखाई दे सकते हैं। लेकिन आज के दिन आपको इजी मनी मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है और आपका जो वीक पॉइंट है, आपका जो आपकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनके साथ आज आपकी रिलेशन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन फिर से मैं वही कहना चाहूँगा, सेहत के ऊपर ध्यान रखना, थोड़ा सा स्ट्रेस वगैरह आपको आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन बड़े ट्रेड नहीं करना और अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी चिटपुट बातें हो सकती है, तो ध्यान रखिए, खुद पर संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। दो तीन बातें उसके ऊपर ध्यान ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। नई रिलेशनशिप अगर शुरुआत करना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो भी रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी पड़ सकता है। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छी बातें हो सकती है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वो आप पर हावी भी होने की संभावना आज के दिन थोड़ी बनती है। तो ध्यान रखिए, खुद पर संयम रखिए। मोटे तौर पर देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके आज आपकी जो स्पेंडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनके उनके साथ किए गए किसी भी स्पेंडिंग के द्वारा आपके खर्चे जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। उस प्रकार सेहत के ऊपर ध्यान रखना भी काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। आज के दिन किसी भी महत्वपूर्ण काम, कोई अगर आपको डिसीजन लेना है, कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर कोई काम है, अगर आपको कोई कमिटमेंट करनी है, प्रोमिसेस करने हैं, आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। हालांकि आपके आपके जो मित्र परिवार है उनमें जो महिला सदस्य है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। स्ट्रेसफुल थोड़ा डे साबित होगा। जहाँ पर आप काम करते हैं वहाँ पर भी किस इसी प्रकार की कोई स्ट्रेस या फिर टेंशन आपको आ सकती है। तो जो संपूर्ण दिन है थोड़ा सा शांत रहिए, एक आध दो दिन में ये सभी बातें नॉर्मल होने की भी संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। वैसे देखा जाए तो काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिल सकते हैं। आज के दिन आपका घूमना फिरना भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर एक बात आपको जान लेनी ज़्यादा आवश्यक होगी कि अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ छोटी छोटी बातों को लेकर ऐसी कोई बात हो सकती है जिसकी वजह से आपके रिलेशनशिप में खटास आ सकती है, प्रॉब्लम आ सकती है। तो ध्यान रखिए, आपके जो खर्चे हो गए उसके ऊपर उसके ऊपर भी नियंत्रण रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें या फिर कुछ अच्छे विचार आ सकते हैं जो भी आपका कार्य क्षेत्र है। मतलब अगर आप नॉर्मल भी हो, अगर आप धार्मिक आध्यात्मिक मार्ग में नहीं भी हो तो भी जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आज के दिन आपको मिल सकती है, कुछ अच्छी खबर मिल सकती है या फिर कुछ अच्छे विचार आ सकते हैं, उसके ऊपर ज़रूर काम कीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है और चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा आराम आप करना पसंद करोगे, घर पर रहना पसंद करोगे, घर के जो लोग हैं उनसे आपका घुलना मिलना काफ़ी अच्छा साबित होगा। इसी वजह से आपका जो दिन है वो काफ़ी अच्छा बीतेगा, आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आज के दिन अगर आपका विवाह हुआ है तो आज के जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। लेकिन आपका जो नेचर है, आपका जो नेचर है वो थोड़ा सीक्रेटिव है। कभी कभी आपके नेचर के बारे में कहना, सुनना या फिर जान लेना बहुत डिफ़िकल्ट, कठिन हो जाता है। तो उसी का थोड़ा सा कुछ अनुभव आपके घर के लोग आज ले सकते हैं, क्योंकि संपूर्ण दिन वैसे देखा जाए तो काफ़ी अच्छा होगा। आप, आपके आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ इंटरेक्शन भी काफ़ी अच्छी होगी। लेकिन एक आध दूसरी ऐसी बात होगी जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा इंटेंस हो सकते हो और घर के जो लोग हैं उनके साथ आनाकानी हो सकते हैं। बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। उस प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। सबसे महत्वपूर्ण बात आज के दो, दो बातें हैं जिसको जान लेना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। आपकी जो सेहत है, सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। सेहत के बारे में किसी व्याधि से अगर आप पीड़ित हो तो उसके ऊपर डॉक्टरी इलाज करना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी वजह से अगर आपको बाहर घूमना फिरना है तो थोड़ा सा सोच लीजिए, क्योंकि जिस वजह से आप बाहर जाओगे वो वजह पूरी नहीं हो पाएगी। डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई काम है, किसी को प्रॉमिसेस करने हैं, कमिटमेंट करने हैं, तो आज का दिन आपके लिए नहीं है, बस जान लेना। लेकिन आज का आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं जो कि भविष्य से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा होंगे, या फिर आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेट करने वाले होंगे, तो ये बातें काफ़ी अच्छी होगी। लेकिन आज के दिन एक्टिवली कोई काम नहीं करना, किसी प्रकार के बड़े डिसीजन नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। दो तीन बातें हैं, इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आज के दिन अगर आपका विवाह हुआ है तो जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। आज के दिन आपके खर्चे वगैरह भी होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। हालांकि आपकी जो राशि है वो खर्चे ज़्यादा नहीं करती, प्रैक्टिकल राशि है, लेकिन कभी-कभार ऐसा ऐसा समय आता है क्योंकि आपकी जो राशि है वो साढ़े साती में चल रही है, तो जिस प्रकार से आप अनुमान लगाओगे उस प्रकार से काम नहीं हो पाएंगे, जिसकी वजह से स्ट्रेस भी आप पर बना रहेगा। लेकिन इसके चलते हुए जो सभी जो इसके जो कारण है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आप ही के ऊपर आएगी, जिसकी वजह से स्ट्रेस आज के दिन थोड़ा बढ़ सकता है, जिसका कारण आपके जो फाइनेंशियल स्टेटस है, फाइनेंशियल कंडीशन है, वो होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बनती है। तो ध्यान रखिए, संयम रखिए। आपकी वही स्थिति भी देखी जाए तो आपकी जो राशि है काफ़ी संयमित राशि है। आज आपके इमोशंस पर संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। वैसे देखा जाए तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी, बेटर अंडरस्टैंडिंग आप दोनों में देखी जाएगी। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे इंट्यूशंस आज के दिन आपको आ सकते हैं। जो कुंभ राशि के व्यक्ति धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं उनके लिए भी आज का जो दिन बहुत अच्छा है। कुछ अच्छे नए इंट्यूशंस आ सकते हैं। लेकिन जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर की जो बातें हैं वो पिछले एक सवा महीने से इतनी अच्छी नहीं चल रही है। आपके दशम भाव में मंगल और केतु का भ्रमण जो चल रहा है इस वजह से तो थोड़े बहुत वहाँ पर से वहीं वहीं से रिलेटेड कुछ कुछ ऐसी बातें आपके सामने आ सकती है जिसके वजह से आपकी जो आपका जो स्ट्रेस है वो थोड़ा बढ़ सकता है। लेकिन ध्यान रखिए ये जो बातें हैं वो कंडीशनल है, वो टेम्प्रेरी फेज है, थोड़े दिन के लिए है, वो पूरी नॉर्मल भी हो जाएगी। अगर ऐसी कोई बात होती है तो ज़्यादा स्ट्रेस या फिर टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और, और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है वैसे देखा जाए तो किसी प्रकार के लाभ या हानि नहीं मिलेगी, लेकिन मन शांति जिसे हम कहते हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से मिल सकती है अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं या फिर नॉर्मल भी इंसान हो तो भी आज के दिन कुछ नए इंट्यूशंस, कुछ अच्छे विचार आज आपके मन में आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में बहुत ही अच्छी अटैचमेंट देखी जाएगी। लेकिन अगर आप शेयर के मार्केट से डील करते हो तो किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय, बड़े ट्रेड, बड़ी इन्वेस्टमेंट आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आज के दिन अगर आपको बाहर घूमना फिरना है तो भी उससे अगर टाला जाए तो अच्छा होगा। मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आज का जो दिन है ज़्यादा एक्टिवली किसी भी प्रकार के काम नहीं करना, क्योंकि आज का दिन आपका शांततापूर्वक बीतने वाला है। तो दोस्तों ये था दिनांक 7 जनवरी 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और जिस तरह से आज का जो राशि भविष्य आपको कहा गया है वो आपको कैसा लगा इसके बारे में भी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।